हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं महिमा और मेरे साथ आज हम सॉल्व करेंगे कार्यपत्रक 39। ये कार्यपत्रक 3 October 2020 के लिए है। आज हम सामाजिक विज्ञान भूगोल का पार्ट 5 पढ़ने जा रहे हैं, प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की worksheet. आज की कॉन्सेप्ट को समझते हैं और फिर इस पर बेस्ड दिए गए क्वेश्चंस के आंसर्स लिखते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet. भारत में प्राय औषधि के लिए प्रयोग होने वाले कुछ पादप हैं। औषधि यानी कि मेडिसिन यानी दवा। दवा के लिए कुछ ऐसे पादप मीन्स होते हैं पौधे, कुछ ऐसे पौधे हैं जिनको दवाइयों के रूप में प्रयोग किया जाता है हमारे देश में, जैसे कि सर्पगंधा, जामुन, अर्जुन, बबूल, नीम, तुलसी, कचनार आदि। भारत विभिन्न प्रकार की प्राणी संपत्ति में धनी है। यहाँ जीवों की नब्बे हजार प्रजातियां मिलती हैं। देश में दो हजार से अधिक पक्षियों की प्रजातियां पाई जाती हैं। यह कुल विश्व का तेरह प्रतिशत भाग है। यहाँ मछलियों की दो हजार पाँच सौ छियालीस प्रजातियां हैं जो विश्व की लगभग बारह प्रतिशत हैं। भारत में विश्व के पाँच प्रतिशत से आठ प्रतिशत तक अभयचारी, सरीसृप तथा स्तनधारी जानवर भी पाए जाते हैं। भारत में स्तनधारी जानवरों में हाथी सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। यह असम, कर्नाटक और केरल के उष्ण तथा आर्द्र वनों में पाए जाते हैं। उष्ण और तथा आर्द्र वनों में पाए जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं आगे। भारत जी, जीव सुरक्षा अधिनियम सन उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया गया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है जो मैंने अभी रीड की, आपको इसे बहुत अच्छे से लर्न करना है कि भारत में जीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर नाइनटीन सेवेंटी टू में लागू किया गया था और दो हज़ार दो में इसमें संशोधन किया गया, यानी कि इसमें कई सारे बदलाव भी किए गए। अब आप सोचेंगे इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हमारे जो जानवर हैं, हमारे देश में जितने भी जानवर हैं उनकी रक्षा के लिए कुछ नियम बनाए गए थे, ठीक है। क्यों? क्योंकि पहले लोग जंगलों में शिकार करने के लिए जाते थे और जानवरों को मार देते थे, तो उन जानवरों को भी तो जीने का हक है। किसी भी शेर को आप ऐसे अपनी मर्जी से तो नहीं मार सकते ना। तो इसलिए उन्नीस सौ बहत्तर में जानवरों की सुरक्षा के लिए नियम बनाए गए, अधिनियम बनाए गए थे और दो हज़ार दो में उसमें संशोधन किए गए, यानी कि कुछ बदलाव किए गए और जानवरों की सुरक्षा के लिए जो नियम बनाए गए थे उनको थोड़ा और कठोर कर दिया गया ताकि सख्ती से उनका पालन हो सके और जीवों की रक्षा की जा सके। भारत विश्व का अकेला ऐसा देश है जहां शेर तथा बाघ दोनों पाए जाते हैं, यानी कि या तो बाकी जो देश हैं या उनमें शेर पाया जाता है या बाघ पाया जाता है, पर हमारे देश में दोनों पाए जाते हैं। भारतीय शेरों का प्राकृतिक वास स्थल गुजरात में गिर जंगल है, यानी गुजरात में गिर जंगल एक जगह है और वहां पर शेर पाए जाते हैं। बाघ मध्य प्रदेश तथा झारखंड के वनों, पश्चिम बंगाल के सुंदरवन तथा हिमा, हिमालय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। तो बाघ कहाँ पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं, झारखंड में पाए जाते हैं और पश्चिम बंगाल के सुंदरवन में पाए जाते हैं। पश्चिम बंगाल का सुंदरवन आपको पता है, वही हमने डेल्टा के बारे में पढ़ा था। जी हाँ बिल्कुल, सुंदरवन ब्रह्मपुत्र गंगा नदी डेल्टा, ठीक है, ब्रह्मपुत्र गंगा नदी डेल्टा जो है वहां उस जगह को, वहां पर जो वन पाए जाते हैं उनको सुंदरवन कहते हैं और उसमें बाघ पाए जाते हैं। आपने सुना होगा बंगाल टाइगर जो होते हैं बहुत पॉपुलर हैं, वो कहाँ पाए जाते हैं? सुंदरवन डेल्टा में पाए जाते हैं और हिमालय के कुछ क्षेत्रों में भी बाघ पाए जाते हैं। भारत की नदियों, झीलों तथा समुद्री क्षेत्रों में कछुए, मगरमच्छ और घड़ियाल पाए जाते हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं। घड़ियाल मगरमच्छ की प्रजाति का एक ऐसा प्रतिनिधि है जो केवल भारत में पाया जाता है। तो घड़ियाल और मगरमच्छ दोनों देखने में एक जैसे लगते हैं, पर दोनों एक दूसरे से थोड़े अलग हैं। आप कह सकते हो कि वो एक ही प्रजाति है और वो उसका बदला हुआ रूप है। जैसे एक ही प्रजाति में कुछ नए इन्वेंशंस होते हैं, तो इस तरीके से घड़ियाल और मगरमच्छ एक ही प्रजाति के हैं, पर घड़ियाल और मगरमच्छ जो है दोनों हमारे देश में पाए जाते हैं। भारत में अनेक रंग बिरंगे पक्षी पाए जाते हैं। मोर, बतख, तोता, मैना, सारस तथा कबूतर आदि। कुछ पक्षी प्रजातियां कुछ पक्षी प्रजातियां हैं जो देश के वनों तथा आर्द्र क्षेत्रों में रहती हैं, यानी कुछ ऐसी पक्षियों की प्रजातियां हैं जो सिर्फ वनों में ही पाई जाती हैं। बहुत से कीड़े मकोड़े फसलों, फलों और वृक्षों के परागण में मदद करते हैं और हानिकारक कीड़ों पर जैविक नियंत्रण रखते हैं। प्रत्येक प्रजाति का पारिस्थितिक तंत्र में योगदान है, अतः उनका संरक्षण अनिवार्य है, यानी उनकी रक्षा जरूरी है। आगे बात करते हैं पारिस्थितिक तंत्र के असंतुलन का मुख्य कारण, यानी जो हमारा पारिस्थितिक तंत्र है वो असंतुलित है, उसके कारण क्या क्या हैं। लालची व्यापारियों को आ, का अपने व्यवसाय के लिए अत्यधिक शिकार करना है, यानी कुछ ऐसे व्यापारी होते हैं, बिजनेसमैन होते हैं, वो बहुत लालची होते हैं और अपने फायदे के लिए जानवरों का शिकार करते हैं, यानी उनको मारते हैं। कुछ जानवरों की खाल बेचते हैं वो, कुछ के दांत बेचते हैं वो, और कुछ की बोन्स को यूज करते हैं बेचने के लिए, इसलिए वो जानवरों को बिना वजह मार देते हैं। इसीलिए सरकार जानवरों की रक्षा के लिए इन नियमों को बनाती रहती है। रासायनिक और औद्योगिक अपशिष्ट तथा तेजाबी जमाव के कारण प्रदूषण, विदेशी प्रजातियों का प्रवेश, कृषि तथा निवास के लिए वनों की अंधाधुंध कटाई पारिस्थितिक तंत्र के असंतुलन का कारण है। तो हमारा जो पारिस्थितिक तंत्र है, अब आप सोचेंगे पारिस्थितिक तंत्र एक्चुअल में होता क्या है।
पारिस्थितिक तंत्र जो होता है वो एक्चुअल में एक ऐसा एनवायरनमेंट होता है जिसमें वनस्पति यानी पेड़ पौधे और वन्य जीव यानी कि जानवर एक साथ मिलजुल के रह सकें और एक ऐसे वातावरण में, एक नेचुरल प्राकृतिक वातावरण में रह सकें, उसी को पारिस्थितिक तंत्र कहा जाता है। पर हमारा जो पारिस्थितिक तंत्र है वो असंतुलित है, यानी बिगड़ता जा रहा है। उसके कारण क्या है, सबसे पहले हमारे लालची व्यापारी, वो व्यापार के लालच में क्या करते हैं, बहुत सारे जानवरों को मारते रहते हैं और वन्य जीवों को खत्म करते रहते हैं। इसके सिवा रासायनिक और औद्योगिक अपशिष्ट, रासायनिक और औद्योगिक अपशिष्ट का मतलब होता है जगह जगह फैक्ट्रियां लगाई जाती हैं और फैक्ट्रियों से निकलने वाला केमिकल वाटर जो होता है यानी तेजाबी पानी जो होता है वो क्या करते हैं, नदियों के पानी में फेंक देते हैं और वो नदियां जब वनों के पास से होकर गुजरती हैं या डेल्टा क्षेत्र से गुजरती हैं तो वहां के जो जानवर होते हैं उनको आ, मार देती हैं और वहां के पेड़ पौधों को खत्म करने लगती हैं। बिल्कुल ऐसे ही यही नदियां, यही जो फैक्ट्रियां होती हैं, इनसे निकलने वाला गंदा धुआं, काला धुआं जो होता है वो वातावरण में फैलता है, हवा को प्रदूषित करता है और जिसके कारण जानवरों पे और हमारे जो वन्य जीव हैं उन पर, हमारे वनस्पति पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। इसके सिवा बहुत तेजी से आजकल जंगल काट काट के शहर बनाए जा रहे हैं, कॉलोनीज बनाई जाती हैं, बिल्डिंग्स बनाई जाती हैं, मॉल्स बनाए जाते हैं, उसके कारण भी हमारा पारिस्थितिक तंत्र असंतुलित हो रहा है। किसी भी क्षेत्र के पादप तथा प्राणी आपस में तथा अपने भौतिक पर्यावरण में अंतर संबंधित होते हैं, इसे ही पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। जबकि धरातल पर एक विशिष्ट प्रकार की वनस्पति या प्राणी जीवन वाले विशाल पारिस्थितिक तंत्र जीवोम कहलाते हैं। यानी कि धरातल धरती पर एक विशिष्ट प्रकार की वनस्पति, यानी कि हमारे देश में जितनी भी प्रकार की वनस्पति है और प्राणी जीवन यानी कि जितने एनिमल्स हैं वाले विशाल पारिस्थितिक तंत्र को जीवोम कहते हैं। मतलब एक ऐसा स्पेस, एक ऐसा प्लेस जहां पर वनस्पति और प्राणी जीव मिलजुल कर एक नेचुरल वातावरण में रहते हैं, उसको जीवोम कहते हैं। भारत देश में पादप और जीव संपत्ति की सुरक्षा के लिए सरकार ने कई कदम उठाए हैं। तो हमारे देश की सरकार ने क्या-क्या कदम उठाए हैं पारिस्थितिक तंत्र की रक्षा करने के लिए, हमारे जो देश में जितने तरह की वनस्पति पाई जाती है और हमारे देश में जितने तरह के वन्य जीव पाए जाते हैं उनकी रक्षा के लिए हमारे देश की सरकार ने क्या कदम उठाए वो देख लेते हैं। देश में 18 जीव मंडल निश्चय स्थापित किए गए हैं। मतलब आप कह सकते हो आरक्षित क्षेत्र बनाए गए, यानी कि कुछ क्षेत्र जैसे कि हम इंसान जो है वो जंगलों को काटते जा रहे थे, काटते जा रहे थे, तो सरकार ने क्या किया, कुछ जगहों को, कुछ जंगलों को फिक्स कर दिया कि ये जो जंगल है ये किस लिए है, ये जंगल रक्षा के लिए है और इन जंगलों को कोई नहीं काट सकता, ये इस जंगल में सिर्फ जानवर और पेड़ पौधे ही रह सकते हैं, इसको मनुष्य हाथ नहीं लगा सकता। तो वो जानवरों के लिए सुरक्षित हो गए वो जंगल, तो उसी को आरक्षित क्षेत्र कहते हैं। इनमें से 10 सुंदरवन यानी पश्चिम बंगाल, नंदा देवी उत्तराखंड, मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु, नीलगिरी केरल कर्नाटक तथा तमिलनाडु और नाकरेक, ग्रेट निकोबार, मानस, सिम सिमलिपाल, पंचमढ़ी और अचन अचन कमर, अमर अमरकंटक की गणना विश्व के जीवमंडल निश्चय में की गई है। तो ये वो जगह हैं जिनको आरक्षित किया गया है जीवमंडल के रूप में। ये 18 जीवमंडल हैं जिनकी रक्षा हमारे देश के पादप और जीव संपत्ति की सुरक्षा के लिए 18 जीवमंडल बनाए गए हैं। नंबर टू बात करते हैं, सन उन्नीस सौ बानबे में से सरकार द्वारा पादप उद्यानों को वित्तीय यानी कि वित्तीय मतलब फाइनेंशियल मदद तथा तकनीकी सहायता देने की योजना बनाई गई। तकनीकी सहायता मतलब टेक्नोलॉजी और वित्त मतलब पैसों से सरकार जो है वो मदद करने लगी हमारे देश के पादपों की और वन्य जीवों की रक्षा के लिए। बाघ संरक्षण, गैंडा संरक्षण, भारतीय भैंसा संरक्षण तथा पारिस्थितिक तंत्र के संतुलन के लिए कई योजनाएं बनाई गई, यानी कई तरह की योजनाएं बनाई गई स्पेशली उन एनिमल्स के लिए जिनकी मात्रा हमारे देश में अब धीरे-धीरे कम होने लगी है। 103 राष्ट्रीय उद्यान, 535 पक्षी आश्रय स्थल। पक्षी आश्रय स्थल वो जगह होती है जहां पक्षियों को रखा जाता है, कई तरह की पक्षी नेचुरल एनवायरनमेंट में रहती हैं, तथा कई चिड़ियाघर राष्ट्र की पादप और जीव संपत्ति की रक्षा के लिए बनाए गए हैं। तो ये हमारे देश की सरकार ने बनाए हैं, तीन एक सौ तीन राष्ट्रीय उद्यान बनाए हैं जहां पर जो पेड़ पौधे हैं वो अपने अकॉर्डिंग रह सकते हैं, उनको इंसान जो है वो प्रभावित नहीं करता, यानी कि वहां पे मनुष्य जो है वो जाकर पेड़ पौधों को नहीं काट सकता। ऐसे ही 535 पक्षी आश्रय स्थल और कई चिड़ियाघर हमारे देश की सरकार ने बनाए हैं। तो ये है हमारा आज का कॉन्सेप्ट। आई होप आपको समझ में आया होगा। इस पर बेस्ड हमसे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, चलिए डिस्कस करते हैं आज के क्वेश्चंस और फिर सॉल्व करते हैं इनके आंसर्स। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिक तंत्र से आप क्या समझते हैं? क्वेश्चन नंबर टू, भारतीय जीव सुरक्षा अधिनियम कब लागू किया गया? जीवों का संरक्षण क्यों अनिवार्य है? क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत सरकार द्वारा पादप और जीव संपत्ति की सुरक्षा के लिए उठाए गए प्रमुख कदमों को बताइए। क्वेश्चन नंबर फोर, जीवोम से आप क्या समझते हैं? क्वेश्चन नंबर फाइव, जीवोम और पक्षियों की सुरक्षा के लिए आप क्या-क्या कदम उठा सकते हैं? तो ये है हमारे आज के सभी प्रश्न और चलिए बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं इनके आंसर्स। तो हमारा आज का पहला प्रश्न है, पारिस्थितिक तंत्र से आप क्या समझते हैं? इसका उत्तर है, यह प्रकृति की एक ऐसी इकाई है जिसमें सभी जीवधारी जैसे पेड़ पौधे, जीव जंतु आदि भौतिक पर्यावरण के साथ आदान प्रदान करते हैं। इस प्रकार पारिस्थितिक तंत्र का अर्थ है जीव जंतु जंतुओं का पर्यावरण के साथ समन्वय।
अब हम बात करते हैं प्रश्न नंबर दो की। भारतीय जीव सुरक्षा अधिनियम कब लागू किया गया? जीवों का संरक्षण क्यों अनिवार्य है? तो इसका आंसर है, भारतीय वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम 1972 में पारित किया गया था। इसे पारित करने का मुख्य उद्देश्य वन्य जीवों के अवैध शिकार को रोकना तथा मांस व खाल के व्यापार पर रोक लगाना। सन 2002 में इसमें संशोधन करके कुछ परिवर्तन किए गए तथा दंड व जुर्माना को अधिक कठोर कर दिया गया। मुख्यतः यह अधिनियम जीवों की रक्षा के लिए, रक्षा के साथ साथ उनके विकास पर भी कार्य करता है। यानी कि ये अधिनियम ऐसा है जिससे कि जानवरों की रक्षा भी की जाती है और कैसे उनको डेवलप किया जाए, उनकी संख्या को बढ़ाया जाए, अगर उनकी संख्या कम हो रही है तो उनकी कैसे रक्षा की जाए, इन सभी पर ध्यान देता है। बात करते हैं आज के हमारे थर्ड क्वेश्चन की। भारत सरकार द्वारा पादप और जीव संपत्ति की सुरक्षा के लिए उठाए गए प्रमुख कदमों को बताइए। मैं आप सभी बच्चों को बता दूं कि ये क्वेश्चन एग्जाम पर्पस से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना है, समझना है और लर्न कर लेना है। वैसे तो सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पर ये वाला क्वेश्चन थोड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस पे थोड़ा ज्यादा फोकस करना है। तो भारत सरकार द्वारा पादप और जीव संपत्ति की सुरक्षा के लिए निम्नलिखित कदम उठाए गए। नंबर वन, सन उन्नीस सौ बानबे में सरकार द्वारा पादप उद्यानों की उद्यानों को वित्तीय तथा तकनीकी सहायता देने की योजना बनाई गई। नंबर टू, बाघ संरक्षण, गैंडा संरक्षण, भारतीय भैंसा संरक्षण के लिए योजनाएं बनाई गई। नंबर थ्री, 1972 में वन्य संरक्षण अधिनियम बनाया गया। नंबर फोर, 2002 में वन्य संरक्षण अधिनियम को संशोधित किया गया तथा दंड व सजा का प्रावधान अधिक कठोर कर दिया गया। नंबर फाइव, 103 राष्ट्रीय उद्यान, 535 पक्षी आश्रय स्थल तथा कई चिड़ियाघर राष्ट्र की पादप तथा जीव संपत्ति की रक्षा के लिए बनाए गए। तो ये है हमारे आज के थर्ड क्वेश्चन का आंसर। अब हम बात करते हैं आज के फोर्थ क्वेश्चन की। जीवोम से आप क्या समझते हैं? आंसर है पौधों तथा जानवरों के समुदायों के कुल संकलन या अध्ययन जीवोम कहलाता है। धरातल पर एक विशिष्ट प्रकार की वनस्पति या प्राणी जीवन वाले विशाल पारिस्थितिक तंत्र जीवोम कहलाते हैं। तो जीवोम का अर्थ एक्चुअल में क्या होता है, मैंने आपको एक सिंपल लैंग्वेज में बताना है कि जो हमारे धरती पे पाए जाने वाले वन्य जीव हैं और जो हमारे धरती पे पाई जाने वाली वनस्पति यानी पेड़ पौधे हैं, जब ये दोनों ही मिलजुल कर प्राकृतिक वातावरण में रहते हैं उसी को जीवोम कहा जाता है। तो जीवोम के अंदर हमारे दुनिया के सारे पेड़ पौधे और सारे जानवर आ जाते हैं। अब हम बात करते हैं आज के पांचवें प्रश्न की। जीवों तथा पक्षियों की सुरक्षा के लिए आप क्या-क्या कदम उठा सकते हैं? उत्तर है, जीवों और पक्षियों की सुरक्षा के लिए हम निम्नलिखित कदम उठा सकते हैं। नंबर वन, जीवों और पक्षियों की सुरक्षा के लिए कड़े नियम बनाए जाएं। नंबर टू, पक्षियों की सुरक्षा के लिए पक्षी आश्रय स्थल तथा पक्षी औषधालय बनाए जाएं।
मैंने यहाँ बनाई लिखा है बट आपको बनाए जाए लिखना है। थर्ड पॉइंट है, चिड़ियाघरों में जानवरों की देखरेख पर अधिक ध्यान दिया जाए। फोर्थ है, पशु चिकित्सालय का विस्तार किया जाए। फिफ्थ पॉइंट है, ऐसे नियम बनाए जाएं जिससे आम लोगों को पशु तथा पक्षियों से प्रेम हो। तो ये हैं हमारे आज के सभी क्वेश्चंस और उनके आंसर्स। आई होप आपको समझ में आए होंगे। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे बिना किसी कंफ्यूजन के। तो मैं हूं महिमा और आपसे लेती हूं विदा, फिर मिलूंगी अगली वीडियो में।